दोस्तों सुबह सुबह की धूप, एक कप चाय और हमारे गार्डन में बैठना, ये दोस्तों सर्दियों का बेस्ट पार्ट होता है हमारे लिए। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हम अपने गार्डन में डेली मेहनत करते हैं, डेली कुछ ना कुछ हम लोग लगे रहते हैं, कभी स्प्रे, कभी खाद, कभी फर्टिलाइज़र, लेकिन शायद अपने गार्डन में बिजीनेस के कारण ज़्यादा एंजॉयमेंट नहीं कर सकते। स्पेशली दोस्तों गर्मियों में। गर्मियों में एक्चुअली होता क्या है, शाम के समय हमें गर्मी लग रही होती है तो हम कभी एसीज ऑन कर लेते हैं, या फिर दोस्तों हमारा जो गर्मियों का समय होता है एसी में नहीं तो इन प्लांट्स की केयर में चला जाता है और हम लोग एंजॉय नहीं कर पाते। लेकिन सर्दियाँ ही एक ऐसा समय है जिसमें कि हम सुबह-सुबह एक कप चाय के साथ अपने पूरे गार्डन को एंजॉय कर सकते हैं। और दोस्तों आप लोग जानते ही हैं कि सर्दियों में फ्लावर वैरायटी तो लदी रहती है। फ्लावर वैरायटी इतनी है, इतनी है कि आप लोग लाते रहेंगे, नाम मैं बताती रहूँगी और शायद वो नाम ख़त्म ही नहीं होंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Kimi from BrightSkills With Kimi channel से और एक बार फिर से स्वागत करती हूं आपका आपके अपने ही channel BrightSkills With Kimi पर। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो। आज का वीडियो दोस्तों इसी चीज़ पर है कि एक कप चाय के साथ आप कौन-कौन से पौधों के साथ इंजॉय कर सकते हैं मॉर्निंग में। तो इंजॉय करने के लिए दोस्तों हमें प्लांट्स तो लगाने पड़ेंगे जिससे ढेर सारी ब्लूमिंग हो, लेकिन अब कौन-कौन से सर्दियों के प्लांट्स लगाएँ जिससे कि हमारे सुबह-सुबह का ये चाय वाला एंजॉयमेंट बिल्कुल जस्ट डबल हो जाए। पहला प्लांट है हमारा दोस्तों पिटूनिया का। ये आप लोग अपने गार्डन में ज़रूर ऐड कीजिए। बहुत ही common easy to grow plant है हमारे गार्डन्स का और विंटर गार्डन में सबसे ज़्यादा खूबसूरत प्लांट हमारा पिटूनिया का ही लगता है। सेकंड प्लांट जो दोस्तों हमारे गार्डन्स के लिए है वो है हमारा गजानिया का। गजानिया के हर प्लांट और इसमें इतनी सारी कलर वैरायटी होती है दोस्तों कि देखते बनती है। हर कलर एक बहुत ही खूबसूरत रंग होता है और सुबह के शाम, सुबह दोस्तों ये प्लांट्स हमारे खिल जाते हैं और शाम के समय हमारे ये बंद हो जाते हैं। नेक्स्ट प्लांट है दोस्तों हमारा कैलेंडुला। कैलेंडुला के फ्लावर्स मैं आप लोगों को खिले भी दिखाना चाहूँगी। ये देखिए, ये हमारा कैलेंडुला का फ्लावर है। इसमें दोस्तों orange colour, yellow colour, lemon colour, yellow के कई शेड्स हमें देखने को मिल जाते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा क्रिसेंथेमम। तो क्रिसेंथेमम्स जो हमारे होते हैं ये सबसे ज़्यादा वास्ट वैरायटी फ्लावर्स होते हैं और बिल्कुल बुके की तरह एक मतलब एक लुक देते हैं कि बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत ये फ्लावर्स और प्लांट्स लगते हैं।
अगर दोस्तों आप लोग यहाँ देखेंगे तो यहाँ ढेर सारी ब्लूमिंग हो रही है, बिल्कुल पास पास ये प्लांट्स रखे हुए हैं। लेकिन इन प्लांट्स के साथ दोस्तों बस एक ड्रॉबैक होता है, जो कि होता है हमारा जो प्लांट है वो एक बार ब्लूमिंग करके उसके बाद कलियों को दोबारा से खिलाने में बहुत समय ले जाता है। तो यहाँ देखिए दोस्तों, लेकिन जब इसके फूल खिलते हैं तो बेहद ही खूबसूरत लगते हैं। इनके मदर प्लांट्स में भी दोस्तों ढेर सारी कलियाँ आ रही हैं और यहाँ देखिए, यहाँ पर देखिए कितनी सारी कलियाँ हैं और इसमें ये दो वैरायटी और भी हैं जिसकी कि ज़्यादा कटिंग सभी नहीं लग पाई हैं। ये देखिए, एक ये वाली वैरायटी और एक दोस्तों ये वाली। नेक्स्ट प्लांट है दोस्तों हमारा डहेलिया का। डहेलिया बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत प्लांट होता है दोस्तों। बड़े बड़े फ्लावर्स के साथ ये प्लांट ढेर सारी कलियाँ देता है और दोस्तों आप लोगों के गार्डन के मज़े को जस्ट डबल नहीं इंटू टेन कर देता है। फिर है दोस्तों हमारा साल्विया का प्लांट। साल्विया का प्लांट आप लोग देख रहे हैं, इसमें ढेर सारी दोस्तों कलियाँ बनती हैं, हर तरफ से इसमें कलियाँ बनती हैं और ये पूरा प्लांट दोस्तों अपने जो हेड होता है इसका हेड पे पूरी तरह से फ्लावर को बिखेर लेता है। तो ये प्लांट भी हमारा बहुत ही खूबसूरत है। फिर दोस्तों जो प्लांट मैं अब आपको दिखा रही हूँ ये हमारा लास्ट ईयर का है। ये हमारा दोस्तों स्ट्रॉबेरीज़ का प्लांट है। स्ट्रॉबेरीज़ के प्लांट हमारा फ्रूटिंग प्लांट है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा सुंदर होता है दोस्तों। अगर आप लोग इसे लगाएंगे तो फूलों से भी ज़्यादा खूबसूरत आपके गार्डन में ये लगता है और छोटी-छोटी स्ट्रॉबेरीज़ देखने में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है। यहाँ दोस्तों हमारा डाइंथस है। डाइंथस भी हमारा एक ऐसा प्लांट है जिसे कि आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों एक ऐसा हार्डी प्लांट जो कि आपके गार्डन में जब लग जाएगा, एक बार आ गया तो दोबारा नहीं जाएगा, ये है हमारा दोस्तों नस्ट्रेशियम का प्लांट। नस्ट्रेशियम का प्लांट भी अपने गार्डन में ज़रूर ऐड कीजिए, जिससे कि आपके गार्डन में ये ढेर सारे फूल खिलाए और इसकी महक इतनी ज़्यादा प्यारी होती है दोस्तों कि आपका पूरा गार्डन महका सकता है। अगला प्लांट है दोस्तों हमारा रेनिकुलस का। तो रेनिकुलस का प्लांट भी आप लोग अपने गार्डन में ज़रूर लगाएं। और इसी के जस्ट बगल में हमारा प्लांट रखा है एक bulb plant freesia. Freesia freesia या फिर फ्रीशिया। फ्रीशिया प्लांट को आप लोग ज़रूर अपने गार्डन में लगाएं। ये आपका दोस्तों जो प्लांट होगा, ये प्लांट बहुत ही प्यारी ब्लूमिंग करेगा स्टिक्स में, बिल्कुल जैसे हमारा ग्लोरियस होता है। इसके अलावा दोस्तों बहुत ही ज़्यादा सुंदर लुक देते हैं हमारे डॉग फ्लावर्स। डॉग फ्लावर्स में अनगिनत कलर्स होते हैं जो कि आपके गार्डन को बहुत ही सुंदर बनाने के दोस्तों काबिल होते हैं। तो आप लोग इन प्लांट्स को ज़रूर लगाएं। इसमें रेड, येलो, वाइट और तरह-तरह के ढेरों कलर्स आते हैं। आप इस वक्त अपने सामने दो देख रहे हैं और एक मेरा लास्ट ईयर का है रेड कलर का, उसकी कटिंग्स मैंने लगा रखी हैं, वो अभी धीमे-धीमे करके ग्रो हो जाएंगी।
ये देखिए दोस्तों, इसकी कंडीशन ये लास्ट ईयर का है, इसीलिए थोड़ी सी ख़राब लग रही है, लेकिन ये प्लांट अभी धीमे धीमे अपने आप को दोबारा से ग्रो कर लेगा और ढेर सारे फ्लावर्स इसके अंदर आ जाएंगे। इसके बाद दोस्तों हम, मैं बात कर रही हूँ एलाइशम प्लांट की। तो एलाइशम प्लांट भी अपने गार्डन में ज़रूर ऐड कीजिए। इसके छोटे छोटे फ्लावर्स बहुत ही सुंदर महक देते हैं। और दोस्तों अगर आप अपने गार्डन में इसे किसी शेलो पॉट में लगा लेते हैं और वाइट पॉट में लगा लेते हैं तो ये आपके गार्डन को बहुत ही खूबसूरत लुक देता है पहले तो, और सेकेंडली आपके गार्डन में बहुत प्यारी सुगंध देता है, फ्रेगनेंस उसकी बहुत ही ज़्यादा प्यारी है। नेक्स्ट प्लांट है दोस्तों हमारा कैलेंचियो का। कैलेंचियो में बहुत ढेर सारी कलियां आती हैं। अगर आप देसी लगाते हैं तो उसमें रेड कलर आता है और एक ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों इसमें वाइट कलर आता है। लेकिन अगर आप इसकी हाइब्रिड वैरायटी लगाते हैं तो हाइब्रिड वैरायटी में दोस्तों आप लोगों को हर तरह का रंग इसमें देखने को मिल जाता है। वाइट हो, रेड हो, पिंक हो, येलो हो, डबल में हो, चाहे मल्टी पेटल में, चाहे सिंगल पेटल में, हर तरह की पेटल्स इसमें देखने को मिल जाती हैं और आपके गार्डन को बहुत ही खूबसूरत लुक ये प्लांट देने वाला है। इसे ज़रूर ऐड कीजिए। अगर बात करें दोस्तों हम लोग फ्लावर किंग यानी कि रोज़ की, तो रोज़ तो दोस्तों आप लोग हर तरह का अपने गार्डन में ऐड कीजिए। रोज़ बहुत ही सुंदर होते हैं। इनकी जो बर्ड्स होती हैं, चाहे वो हाइब्रिड में हो, चाहे वो इस तरह के दोस्तों आप लोग देख रहे हैं मिनिएचर वैरायटी में हो, या फिर दोस्तों हमारी देसी वैरायटी में हो, या फिर दोस्तों हमारी बिग साइज़ हाइब्रिड वैरायटीज़ में हो, तो इसमें हर तरह की वैरायटी में आपका ये प्लांट बहुत ही ज़्यादा दोस्तों आपको प्यारी ब्लूमिंग देने वाला है। इसे अपने गार्डन में दोस्तों ऐड तो बाद में कीजिए, मैं तो कहूँगी अपने गार्डन में सबसे फर्स्ट नंबर पे रोज़ को ही रखिए। नेक्स्ट प्लांट है हमारा दोस्तों टाइमर पोतिका। टाइमर पोतिका के साथ मैं आप लोगों को बताऊंगी दोस्तों अफ्रीकन डेजी और डेजी। तो ये तीन वैरायटीज़ होती हैं। अफ्रीकन डेजी हो गया हमारा गजानिया, डेजी हो गया दोस्तों हमारा पॉम डेजी, एक और इस तरह का प्लांट होता है जो कि बहुत प्यारी ब्लूमिंग करता है, और एक हो गया दोस्तों ये हमारा टाइमर पोतिका। आजकल ये तीन वैरायटीज़ हमारे गार्डन में डेजी की ऐड की जाती है। डेजी की वैसे बहुत सारी वैरायटी है अनगिनत, और डेजी में हमारी एक नेचुरली बिल्कुल एक देसी वैरायटी भी आती है जो कि बहुत सुंदर होती है, और जिसे कि आप लोगों ने अपनी ड्राइंग्स में बचपन में फूलों को बनाया भी होगा, वो डेजी के ही होते हैं दोस्तों। तो आप लोग डेजी की वैरायटीज़ भी ज़रूर ट्राई कीजिए।
इसी तरह दोस्तों होता है हमारा जरबेरा। जरबेरा को भी अपने गार्डन में ज़रूर ऐड कीजिए। ये तो हमारा परमानेंट प्लांट है दोस्तों, हर वक्त ही ब्लूमिंग। और दोस्तों अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो ये प्लांट ब्लूमिंग सिर्फ तब रोकता है जब इसका एक डेढ़ महीने का डोरमेंसी टाइम आता है, तब इस प्लांट को बचाना होता है और बारिश से इस प्लांट को बचाना होता है। इसमें ढेर सारी दोस्तों कलियां आती हैं और इसमें जो क्राउन्स होते हैं उनका भी आप लोग डिवीज़न आराम से प्लांट्स का कर सकते हैं। ढेर सारी कलियां इसके अंदर बन जाती हैं। इसके अलावा दोस्तों मेरी कुछ सैम्पलिंग्स तैयार हो रही हैं, जैसे कि ये स्टॉक की, तो इसमें हाइब्रिड और देसी दोनों ही स्टॉक हैं। ये देखिए, ये मैंने अमरूद के पेड़ के साथ इसमें बीज डाले हुए थे, तो ये देखिए स्टॉक के कितने सारे प्लांट्स हो गए हैं मेरे पास। ये देखिए अनगिनत, इतना अच्छा लगता है इनको इस तरह से टच करने में। ये देखिए। इसके अलावा दोस्तों मेरे कुछ क्यूट क्यूट से पिद्दी पिद्दी से प्लांट भी हैं अभी। ये देखिए यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ पेंजी। पेंजी का प्लांट भी दोस्तों आप लोग अपने गार्डन में ज़रूर ऐड कीजिए। ये देखिए कितने क्यूट क्यूट लगते हैं ये छोटे छोटे से, और धीमे धीमे करके ये बढ़ते हैं। इसके अलावा दोस्तों आप लोग अपने गार्डन्स में जिरेनियम प्लांट ज़रूर ऐड कीजिए। ये आपका परमानेंट प्लांट है, इसकी कितनी भी कटिंग्स आप लोग बना सकते हैं और कितना भी टाइम आपके ये गार्डन में दोस्तों रह सकता है। इसकी एज, ये जो प्लांट मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ आपके सामने, इस प्लांट की एज अपने आप में फाइव इयर्स है दोस्तों। पाँच साल से हम लोग लगातार इस प्लांट को बचा रहे हैं और लगातार ही हमारे गार्डन में बहुत ही ज़्यादा सुंदर प्यारी ब्लूमिंग करता रहता है। इसके अलावा दोस्तों हमारा fire wall poinsettia, fire wall poinsettia भी आप लोग अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। इसकी बॉल्स बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत होती हैं। और साथ में दोस्तों यहाँ आप लोग देख सकते हैं ये भी पॉइंसेटिया की एक वैरायटी है। पॉइंसेटिया की दो वैरायटीज़ होती हैं, एक हमारा फायर वॉल और दोस्तों एक हमारी नॉर्मल जिसमें पत्तियाँ आती हैं चौड़ी चौड़ी, वो दोनों। तो ये दोनों प्लांट्स वही रखे हुए हैं। इसके अलावा दोस्तों आप लोग इंडोर्स में इस तरह के सर्क्यूलेंट्स लगा सकते हैं। सर्क्यूलेंट प्लांट आपके गार्डन में बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगते हैं। ये देखिए इस तरह के सर्क्यूलेंट प्लांट्स अपने गार्डन में ज़रूर ऐड कीजिए। ये आपके गार्डन में लंबे समय तक रहते हैं और सर्दियों में इनकी खूबसूरती बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाती है। बस ध्यान इस बात का रखिए, ये रात में इन पे ज़्यादा दोस्तों ओस वगैरह ना पड़े। ऑर्नामेंटल्स की जब हम बात करते हैं दोस्तों, तो ऑर्नामेंटल प्लांट्स में हमारा ध्यान सिर्फ इनकी पत्तियों की वजह से इन पर जाता है। तो पत्तियों वाले प्लांट्स में हमारे कैबेज केल की बात ही अलग है। दोस्तों पूरे साल हम इस प्लांट को बचा सकते हैं और पूरे साल इस तरह से दोस्तों ये ब्लूमिंग देता है।
कैबेज केल इस तरह का प्लांट है जो कि बिल्कुल गोभी की तरह नज़र आता है। इसमें सफ़ेद और हरा बिल्कुल गोभी की जैसा नज़र आता है और ये जैसा आप लोग देख रहे हैं, ये एक ऑर्नामेंटल ब्यूटीफुल हाइब्रिड वैरायटी है जिसमें कि दोस्तों पर्पल और इस तरह का लाइट पर्पल शेड होता है विद ग्रीन कलर और ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगते हैं। ये दो तरह से आते हैं दोस्तों, जब ये बढ़ जाते हैं पूरी तरह से तो इसमें एक देसी वैरायटी है, एक हाइब्रिड। जो आप सामने देख रहे हैं ये हाइब्रिड वैरायटी है, लेकिन इनकी देसी वैरायटी की अगर मैं बात करूँ तो वो इनसे ज़्यादा खूबसूरत होती है। दोस्तों, अक्सर करके हमने देखा है हाइब्रिड वैरायटीज़ ज़्यादा खूबसूरत मानी जाती हैं, ज़्यादा दोस्तों हम लोग उन पे ध्यान देते हैं, लेकिन उनकी जो देसी वैरायटीज़ होती हैं वो भी कुछ कम नहीं होती। दोस्तों, कैबेज केल में अगर आप लोगों ने देसी वैरायटी लगा ली तो एक स्टिक सामने की तरफ आएगी, एक उसके साइड में से निकलेगी, एक उसके साइड में से, और हर तरफ कैबेज केल ही कैबेज केल का पूरा एक बंच बन जाएगा। तो आप लोग देसी वैरायटी ज़रूर ट्राई कीजिए। सो गाइस, वीडियो को ज़्यादा लेंथी ना करते हुए मैं वीडियो को यहीं पर स्टॉप करना चाहूँगी। आगे आने वाले और प्लांट्स भी मैं आप लोगों को बताऊंगी जो लेट विंटर्स में लगाए जाते हैं, अभी नहीं लगाए जाते। उनमें कई तरह की वैरायटीज़ होती है, जैसे हमारा जो मोती बम है वो दिसंबर में लगाया जाता है, पॉम डेजी भी दिसंबर में लगाया जाता है। अभी आगे आगे आने वाले समय में मैं आप लोगों को और तरह के ढेर सारे प्लांट्स और फ्लावर्स बताती रहूँगी। बाय गाइस, मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। और इन सभी प्लांट्स की जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ ही प्रेस कीजिए the bell icon, जिससे कि आप लोगों को मेरे अपडेट्स जल्दी से दोस्तों एकदम से मिल जाएं। Bye guys.